जै स्री माकाल जै मातरानी की आप सभी का मातरानी कल्यान करें और आप सभी को शोके रखें आप से एक विजिस साधना के बारे में बास्चित कर रहे हैं जो एक जीन साधना है जिसको आप करना साहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा देखें इस वीडियो में आपको मंत्र जो भी अमल मंत्र है वो पूर्य बताएंगे उसकी वीदी बताएंगे कितना जब करना है वो बताएंगे कैसे करना है वो भी बताएंगे कब करना है वो भी बताएंगे आप जूड़िएगा और आपसे निवेदने आप टेलिग्राम पर भी हमसे संप्रक करे उससे पेले आपसे निवेदने आप सेनल को सस्प्राइब जरूर करे और घंडी के बेल आइकन को भी जरूर दबाए आप हमसे बात करने के लिए टेलिग्राम पर जुड़े और फेस्बुक पर हमारा जो भी फेस्बुक अकाउंट है उस पर भी जुड़िएगा उनका लिंक वगेरा भी इसी गरूप में सैनल पर एवेलेबल है बात करते हैं इस साधना के बारे में तो ये साधना आपको कैसे करनी है किस परकार से करनी है इसका पूरी पूरी जानकारी आपको देंगे बस आपको वीडियो पूरा देगना है इस वीडियो में ही आपको पूरन जानकारी दी जाएगी सब कुछ बता दिया जाएगा अगर नहीं करते हैं तो वो आपकी गलती है आप किस परकार से करते हैं आपकी मांसिक जो सिंतन शक्ति है वो कैसी है उस पर परबाब पड़ता है कि आप सादना में सपल कैसे होंगे कोई भी सादक है अपनी मांसिक सिंतन सकती है उसको कंट्रोल रखे किसी के बताए अनुशार ऐसे नहीं सोसना सहिए कि उसने ऐसे काए तो ऐसे हो जाएगा ये कलयोग है किसी के कहने से कुछ भी होता है या नहीं होता है अभी इसके कोई गारंटी नहीं है इसलिए अपनी सिंतन सकती को सही ढंग से परियोग करेंगे तो सब कुछ हो जाएगा केवल ऐसे सोस के नहीं करना है कि ये सादना इतने समय में करेंगे और ऐसा ऐसा हो जाएगा अगर आपने इतने समय में उस साधना को की लेकिन आपके मन में एकी भावता कि इतने समय में करनी है तो ऐसे हो जाएगा आपके मन में वो भाव नहीं था कि वो शक्ति के साथ में आप जूड के साधना करें वो भाव नहीं था शादना करने के लिए अपनी तनमन को साथ में जोड़ना पड़ता है, कोई मारक दिकाता है, लेकिन मारक बताता है, लेकिन आखिर उस मारक पर चलना अपने को पड़ता है, साई पेरों में जूते है या नहीं है, अब उसने तो राष्टा दिखाया है कि ये राष्टा जाता है अब आगे जाके जंगले पहारी है नदी है क्या है उसकी व्यवस्ता तो स्वेम्न को करनी पड़ेगी उसकी व्यवस्ता के लिए भी बताने वाला साथ में थोड़ी आएगा कि चल तेरे आगे नदी आगी तो मैं पूल बना के दे दू चल तेरे आगे पाड़ आ गया तो मैं यहां से इसको तोड़ दू ऐसे तो नहीं होगा तो मेरा कहना यह यह अगर कोई भी आप साधना करते हैं तो उसमें अपना मन और तन लगा के फिर साधना करें हम तो केवल हमारी वीदी के अनुशार हम परियोग जो भी है मेहनत के अनुशार बताते हैं उसमें मेहनत तो आपको करने पड़ेगी आपका तन है आपका मान है अगर ये दोनों आपके उस शक्ति के परती जुड़ेंगे तब आप सपल होंगे हमारे सब्दों पर जुड़ेंगे तो आप कैसे सपल होंगे आपको उस शक्ति के साथ में जुड़ना पड़ेगा तब जाके आप सपल होंगे चलो बात करते हैं इस साधना की इस साधना में आपको क्या करना है कि इस साधना आपको किसी भी नौसंदी, बुद्वार, गुरुवार या शुक्रवार इस तिन दिन में से किसी भी दिन आपको शुरू करना है और शुरू करते वक्त धूप दिप का परियोग करना है दिप आप किसी भी समेली ते ले, तिलन ते ले खिया खीका भी जला सकते हैं इसके अलावा धूब है आप लोबान प्रियोग कीजिएगा या लोबान वाले अगर बती है तो उसका प्रियोग कीजिएगा और जब भी साधना करते हैं तो एक कागज पर जो भी मैं मंत्र बता रहा हूँ उसमंद्रको उसकागज़ पर लिखना है और लिखके रखना है यह सद्वना आपको रात्री का लेड़ में ही कननी है जब भी आपका आसपास का महौल सांत रहता है आप घर पर कई भी एकांत हैं कई भी कर सकते हैं लेकिन घर पर आप बहुती एकांत जगमेश का परियोग कर करें पारिवार एक चैसे नीचे परिवार वाले रहते हैं आप पी नीचे कर रहें तुम नहीं चलेगा आपके सत्पर कोई अकिला कमरा है तो वहां पे चलेगा कि या फिर आप एकांत में कई भी ऐसी जगों में आप पहले से बंदोबश करके जा सकते हैं माओ लास पास का सांत होना चाहिए ये साधना आपको सांत से सौधा दिन तक करनी हैं सांती बस में इसके सिद्धे हो जाती है 100% आपको इसका वाक्या हो जाएगा उसका मालूम हो जाएगा कि साधना में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है ये एक जिन या मुवकिल आप कैसी सक्ति को बुला रहे हैं वो बहुती पौवर्फुल सक्ति है तो इस सक्ति को बुलाने के लिए आपको मंतर का अमल का परियोग करना पड़ेगा इसमें हवन की आप सक्ता नहीं है केवल थुपदिप की आप सक्ता है आपको दिन बता दिये किसी भी बुद्वार गुरुवार या शुकरवार से सुरू कर सकते हैं विशे इस दिन है और अपने आसपास का महौल सांथ है और जो भी मैं आमल बता रहा हूं उसको कागज पर लिखे जहां पे भी आप बैठते हैं आपके सामने रख देजिएगा और विशे इस बात आपके पास में कोई भी सुरुक्षा कवस है तो उसका हिसार लगा के बैठे उसका खेरा लगा के बैठे नहीं तो आप मुश्किल में पढ़ सकते हैं क्योंकि ये सक्तिया बहुत पावर्पुल होती है और आप करेंगे तो आपको पता चलेगा इस मंत्र को करने के लिए आपको मंत्र बता देता है रात्री कालीन की शादना है दूपदिप का परियोग करना है आप इनके भोग के लिए आप क्या है भोग के लिए आप कुछ मिष्टान का परियोग करते हैं तो बैतर है लेकिन आप फूलों का परियोग ज़रूर करें रोजना कुछ आप गुलाब के आज पास में कहीं भी फूल मिलते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है नहीं तो आप दूसरे फूलों का भी परियूग करें अगर गुलाब के मिलते हैं तो आज पास से कहीं भी आप परो जाना पांस दस रुपे के लिए आईएगा ज्यादा नहीं तो थोड़े बहुत फूल होने सहिए किसी भी शादना में वाका मावल कुछ अच्छा बनाने के लिए धोप अच्छा प्रियोग में करना चाहिए मंतर शुन लेजिएगा आपको मंतर बता देते हैं यह रात्री का लिन क सादना है ध्यान रखना और जब भी करते हैं तब अखिले करना और शुरुक्षा का भी ध्यान रखना अगर शुरुक्षा का आप ध्यान नहीं रखते हैं तो किसी भी परकार की कोई भी घटना होती है तो जिसके जिमेदार हम भी नहीं हैं और हमारा यूटूब शैनल भी नहीं हैं हम केवल जानकारी मात्र और नौलेज मात्र से बता रहें जो भी करना है आपको करना है अगर आपको इसमें परेशाने होती है तो आप स्वेम इसके जिमेदार हैं अगर आप हमसे संप्रक करना शाहती हैं तो आप टेलिग्राम पर संप्रक करें, या फेस्बुक पर संप्रक करें अब हमारे कोई भी वाट्सप नम्बर वगेरा एविलेबल नहीं है हम से टेलिग्राम ग्रूप पर बहुत सी लोग साधनाई लेते हैं उनको दे रहे हैं आप भी चुड़के साधनाई ले सकते हैं फिशेश परियोग है ऐसे अब कोई ज्यादा पावरफुल सकती है तो उसकी सुरक्षा अनिवारे है अगर आप सुरक्षा नहीं करेंगे तो आपके साध में कुछ भी गटना गटी तो हो सकती है मंतर शुन लेजिएगा ये शाधना करने के बाद में आपको क्या लाव होंगे ये भी वपाया आपको बता देता हूँ ये शाधना करने के बाद में आप क्या करना चाहते हैं वो आप पर निर्बर है आप उसको कैसे इस्तमाल करते हैं किसी भी दुसमन के पीसे, किसी को फनसिकरन में, किसी का कुछ उल्टा सिदा करने में, तो सब काम हो जाते हैं चुनएगा मंतर, बिसमिल्लाही रह्मानी रहीम, या फिरोन हाजिर हो ये इस्लामिक साधना हैं, जिनकी इसको आप जरूर करना करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये साधना केतने पावरफुल है साथ से सौधा दिन तक करनी है सौधा माला कम से कम परते दिन आपको जब करना है माला में आप किसे भी हकिक का नेला या काला हकिक आप परियोग में ले सकते हैं या वाइट हकिक भी ले सकते हैं माला हकिक की ही होनी चाहिए, दूसरे कोई भी परियोग माला ना करें, केवल हकिक की माला ही परियोग में लिए, मंत्र दुबारा शुनिएगा, बिस्मिल्लाही रह्मानीर रहीम याफिरोन हाजिर हो, यह मंत्र है, आप इसका परियोग किजिएगा, जरूर सपलोंगे, इसको रोजाना कागज पर लिखना है आपको जब भी ये सादना करते हैं कागज पर लिखके सामने रखिएगा फिर उस कागज पूरी रात अपने तकिये के नीशे है आप रख सकते हैं फिर जब भी सुबह उठते हैं तो बिना कुछ बोले उसको याद करके ये मंतर है इसको साथ बार कम से कम पढ़के आप उसका अगत को जला दे और जब भी जलाए तब इसको कोई देखे ना और उसी जगह पे उसी कमरे में जहां पे आप सोते हैं वहीं चला देजिएगा जहां पे आप साधना करते हैं वहीं चला देजिएगा ऐसा करने से ये सकती बहुत ही जल्दी आप से संप्रक करेगी अब आपका दिल कैसा मजबूत है आप उनसे संप्रक कर सकते हैं या उनसे डर के मर सकते हैं इसका हमारी कोई गारंटी नहीं है इसके लिए आप कुछ स्वेम को इसमें सुरुख्षा करने पड़ेगी अब बहुत सी सादनाओं में इंसानों की जान सली जाती हैं मरते भी हैं कुछ भी होता है उनकी साद में तो उसमें हर कोई उनका साथ तो रहता नहीं है यूटूब पर बहुत सारी सादनाओं हैं तो इसके लिए स्वेम को सुरक्षा करनी जरूरी है आप कैसे करते हो आप पर निर्वर करता है जै भोले ना जै शरी माकाल